स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास फाइव का हिंदी का चैप्टर फाइव जहाँ चाह वहाँ राह। तो इस इस चैप्टर में दिया गया है, अगर व्यक्ति को के अंदर इच्छा शक्ति है, अगर कोई भी व्यक्ति के अंदर अधिक इच्छा शक्ति होता है तो वो हर राह उसके लिए आसान हो जाता है मतलब वो कुछ भी कर सकता है। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं। मलमली धोती का बादामी रंग खिल उठा था। किनारों पर कसूती के टांकों से पिरोई हुई बेल थी। पल्लू पर भरवा टांके अपना कमाल दिखा रहे थे। सुनहरे रुपहले बेल बूटों से जान आ गई थी मलमल में। इन बेल बूटों को सजाया था इला सचानी ने। इला की हिम्मत की अनूठी मिसाल है ये कढ़ाई के नमूने। तो बच्चों, ये देख रहे हो तुम लोग, ये आप जो इला सचानी है वो अपने पैरों से कैसे कढ़ाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे दिया गया है मलमली की जो धोती होती है, साड़ी होती है, उसमें बादामी रंग बहुत खिल उठ, उठा था, बहुत सुंदर लग रहा था। किनारों पर कसूती के टांके जो धागा होता है उसमें क्या पिरोई गई थी, बेल की बेल जो है उस वो पिरोई गई थी। पल्लू पर भरवा टांके अपना कमाल दिखा रहे थे। पर पल्लू पर जो पल्ला होता है उसमें जो भरवा टांके वो पूरा एकदम भरा हुआ पल्लू होता है वो बहुत ही सुंदर दिख रहा था। सुनहरे रुपहले बेल बूटों से जान आ गई थी मलमल में। जो धो साड़ी थी जो वो उसमें सुनहरे रुपहले बेल बूटों से उसमें जान आ गई थी, मतलब बहुत ही सुंदर लग रही थी। 26 साल की इला गुजरात के सूरत ज़िले में रहती थी रहती हैं। उनका बचपन अमरेली जिला के राजकोट गांव में अपना नान अपने नाना के यहाँ बीता। तो इसमें जो कहा गया है जिस जिनके बारे में इला सचानी के बारे में, वो क्या है, वो 26 साल के हैं और वो गुजरात के सूरत ज़िले में रहते हैं और उनका बचपन जो है अमरेली ज़िले के राजकोट गांव में अपने नाना के यहाँ बीता था। सांझ होते ही मोहल्ले के बच्चों बच्चे घरों से बाहर आ जाते, कुछ मिट्टी में आड़ी तिरछी लकीरें खींचते, कुछ कनेर के पत्तों से पीट पीटी बजाते, कुछ गिट्टे खेलते, कुछ इधर उधर से टूटे फूटे घड़ों को के ठीक ठीकरे बटोर कर पिट्ठू खेलते। जब इन खेलों से मन भर जाता तो पेड़ की डालियों पर झूला डालकर ऊंची ऊंची पेंगे लेते और ऊंचे स्वर में एक साथ गाते। तो यहाँ पे दिया गया है जो सांझ होता है, जो जो इवनिंग का टाइम होता है तो उस टाइम उस समय क्या होता है, मोहल्ले के बच्चों के, बच्चे जो हैं घर से बाहर आ जाते हैं और विभिन्न प्रकार के खेल खेलते हैं। जैसे कि कुछ मिट्टी में आड़ी तिरछी लकीरें खींचते हैं और कुछ कनेर के पत्ते से पिटपिटी बजाते हुए खेलते हैं, कुछ गट्टे खेलते हैं और कुछ क्या है वो पिट्ठू खेलते हैं, ठीकरे जो बटरकोर वो पिट्ठू खेलते हैं। तो इन सबसे जब उनका मन भर जाता है तो वो क्या करते हैं, पेड़ की डालियों पर झूला झूलते हैं और ऊँची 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 पेंगे लेते हैं और एक साथ गाते हैं, कच्चे नीम की निम्बोरी सावन जल्दी आयोरी। वो गीत गाकर वो झूला झूलते हैं। इला गाने में तो उनका साथ देती पर उनके साथ पेंगे नहीं लेती। रस्सी पकड़ने को हाथ बढ़ती बढ़ाती मगर हाथ तो उठते ही नहीं थे। वह चुपचाप एक किनारे बैठ जाती, मन ही मन सोचती, मैं भी ऐसा कुछ क्यों नहीं कर पाती हूँ। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है कि इला के जो है हाथ ठीक से नहीं चल रहे थे, तो वो रस्सी पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाती है मगर हाथ तो उठते ही नहीं थे। फिर वो क्या करती, वो चुपचाप जाके किनारे में बैठ जाती थी और मन ही मन सोचती कि मैं ये क्यों नहीं कर पा रही हूँ सब कुछ, मैं अपने हाथ से कुछ क्यों नहीं कर पा रही हूँ। बच्चे भी चाहते हैं कि इला किसी न किसी तरह तो अपने उनके साथ खेल सके। कभी कभार वह पकड़म पकड़ाई और बीस अमरूद के खेल में शामिल हो जाती, साथियों के साथ जमकर दौड़ती, मगर जब धप्पा करने की बारी आती तो फिर निराश हो जाती। हाथ ही नहीं उठेंगे तो धप्पा कैसे देगी। वह बहुत कोशिश करती पर उसके हाथों ने तो जैसे उसका साथ ना देने की ठान रखी हो। इला ने अपने हाथों की इस जीत को एक चुनौती माना। तो इसमें क्या दिया गया है, तो इला के जो हाथ नहीं चल रहे थे तो वो उनके साथ ठीक से खेल भी नहीं पाती थी बच्चों के साथ। तो बच्चे भी, लेकिन बच्चे चाहते थे कि उसके साथ, उनके साथ वो खेले। कभी कभार वो पकड़म पकड़ाई और बीस अमरूद खेल लेती थी, मगर जब धप्पा आने की बारी आती थी तो वो अपने हाथ से वो दे नहीं पा रही थी। तो बहुत कोशिश करती मगर उसके हा, हाथ तो उठते ही नहीं थे। तो इला ने उस जो हाथ नहीं उठ, उठी उठती थी उसकी, तो वो अपने उसको क्या है, उस जीत को एक चुनौती माना था कि हाथ नहीं उठ रहे हैं तो क्या हुआ, मैं कुछ अलग से करके दिखाऊंगी।
उसने वह सब अपने पैरों से करना सीखा जो हम हाथों से करते हैं। दाल भात खाना, दूसरों के बाल बनाना, फर्श बहाना बहाना, कपड़े धोना, तरकारी काटना, यहाँ तक कि तख्ती पर लिखना भी। उसने एक स्कूल में दाखिला ले लिया। तो क्या हुआ, उस, जो उसको हाथ नहीं चल रहे थे तो वो क्या क्या जो हम लोग जो हाथ में जो काम करते हैं वो अपने पैरों में करना सीख लिया। तो क्या करती वो वो दाल भात भी खा सकती थी, दूसरों के बाल भी बना सकती थी और जो झाड़ू पोछा है वो भी अपने पैरों से कर सकती थी। तो वो क्या क्या फिर बाद में क्या क्या वो एक स्कूल में दाखिला ले लिया। दाखिला मिलने में भी उसे परेशानी हुई। कहीं तो उसकी सुरक्षा को लेकर चिंता थी, कहीं उसके काम करने की गति को लेकर। किसी काम को तो वो इतनी फुर्ती से कर जाती कि देखने वाले दंग रह जाते, पर किसी किसी काम में थोड़ी बहुत परेशानी तो आती ही थी। तो क्या हुआ, वो स्कूल में जब दाखिला ले लिया, पर क्या हुआ, हर काम में उसको वो आसानी से नहीं कर सकती हर काम, तो कुछ काम में उसको कुछ मुश्किलें भी उठानी पड़ी। तो कुछ काम को वो इतनी फुर्ती से कर जाती कि दूसरे लोग देखते ही रह जाते, पर कुछ काम में बहुत उसको बहुत बहुत थोड़ी बहुत परेशानी भी आती थी। वह परेशानियों के आगे घुटने टेकने वाली नहीं थी। उसने दसवीं कक्षा तक पढ़ाई की। वह दसवीं की परीक्षा पास नहीं कर पाई। इला को यह मालूम न था कि परीक्षा के लिए उसे अतिरिक्त समय नहीं मिल सकता है। उसे ऐसे व्यक्ति की सुविधा भी मिल सकती थी जो परीक्षा में उसके लिए लिखने का काम कर सके। तो क्या हुआ, वो तो स्कूल में दाखिला ले लिया, वो दसवीं तक पढ़ाई की पढ़ाई की पर वो दसवीं की दसवीं की कक्षा का परीक्षा पास नहीं कर पाई। तो उसको ये मालूम नहीं था कि उसको जो एक्स्ट्रा टाइम मिलते हैं, वो जो परीक्षा के लिए अतिरिक्त समय जो उसको मिल सकता था, और ऐसे व्यक्ति भी उसको मिल सकता था जो कि उसके लिए लिख सके, उसको ये जानकारी नहीं थी। ये जानकारी इला को समय रहते मिल जाती तो कितना अच्छा रहता। उसे इस बात का दुख है, पर यहाँ आकर सब कुछ ख़त्म नहीं हो जाता ना। तो उसको दुख था कि उसको मालूम नहीं था कि उसके लिए कोई लिख सकता था, उसे अतिरिक्त समय मिल सकता था, पर उसको ये बात मालूम नहीं पड़ा तो उसके उसको थोड़ा दुख हुआ। पर वो सोचती है कि यहाँ पे आकर तो ये सब ख़त्म नहीं हो जाएगा, मैं यही सोच के तो बैठने वाली नहीं हूँ।
उसकी माँ और दादी कसीदाकारी करती थी। वह उन्हें सुई में रेशम पिरोने की से लेकर बूटियाँ उकेरने, उकरते हुए देखती। ना जाने कब उसने कसीदाकारी करने की ठान ली। तो फिर बाद में क्या हुआ, वो उसकी माँ और दादी जो कसीदाकारी करती थी, मतलब कढ़ाई करती थी, तो वो रेशम पिरोने से लेकर बूटियाँ उकेरने तक, मतलब वो रेशम के धागे से बूटियाँ करते थे जो, वो सब देखती थी वो। तो कब उसको फिर वो सोची कि वो भी अपनी, वो भी क्यों ना वो कसीदाकारी सीख जाए। यहाँ भी उसने अपने पैरों के अंगूठों का सहारा लिया। दोनों अंगूठों के, के बीच सुई थमाकर कच्चा रेशम पिरोना कोई आसान काम नहीं था, पर कहते हैं ना, जहाँ चाह वहाँ राह। उसके विश्वास और धैर्य ने कुदरत को भी झुठला दिया। तो क्या हुआ, वो तो सीख गई कस, कसीदाकारी, वो कढ़ाई जो उस वो अपनी माँ दादी से सीख गई, पर वो हाथ से तो नहीं कर पा रही थी। वो अपने यहाँ पे भी उसका वो अपने पैरों का ही इस्तेमाल किया। पैरों के अंगूठे के बीच को बीच में सुई थमा कर वो वो कढ़ाई करने लगी। पंद्रह सोलह साल के होते होते इला काठियावाड़ी कसीदाकारी में माहिर हो चुकी थी। किस वस्त्र पर किस तरह के नमूने बनाए जाएं, कौन से रंगों से नमूना खिल उठेगा और टाँके कौन से लगें, ये सब वह समझ गई थी। तो वो जो पंद्रह साल सोलह साल हो गई तो वो वो कढ़ाई में पूरा माहिर हो चुकी थी। उसे पता चल चुका था कि कौन से नम कौन से वस्त्र में कैसे नमूने बनाए जाएं, कौन सा कौन सा डिजाइन किया जाए, कौन सा रंग उसमें अच्छा लगेगा, सुंदर लगेगा, कौन से टाँके लगाने हैं, वो सब समझ गई थी। एक समय ऐसा भी आया, अब उसके द्वारा काढ़े गए काढ़े गए परिधानों की प्रदर्शनी लगी। इन परिधानों में काठियावाड़ के साथ साथ लखनऊ और बंगाल भी झलक रहा था। इला ने काठियावाड़ी टाँकों के साथ साथ कई टाँके भी इस्तेमाल किए थे। तो फिर क्या हुआ, धीरे धीरे वो उसके जो परिधान थे, उसके जो वो जो कढ़ाई करती थी, वो उस वो प्रदर्शन प्रदर्शनी में लगी उसकी। तो वो काठियावाड़ी के साथ साथ वो उसके जो कढ़ाई में लखनऊ का जो स्टिच होता है, बंगाल का जो झलक होता है, वो बंगाल के स्टिच जो उसमें जो दिखाई झलक रहा था उसका। इला ने फिर काठियावाड़ी टाँकों के साथ साथ कई और तरह कई टाँके भी सीख गई। पत्तियों के को चिकनकारी के से सजाया था।
डंडियों को कांथा से उभरा था। पशु पक्षियों की की ज्यामितीय आकृतियों को कसूती और जंजीर से उठा उठा रखा था। तो वो भिन्न भिन्न प्रकार की डिज़ाइन करती थी। पत्तियों में जो चिकनकारी की कढ़ाई से उसको सजाया था। फिर डंडियों को कांथा स्टिच जो होता है उसमें उसमें सजाया था। हो गया। और वो क्या है, पशु पक्षियों की की ज्यामितीय आकृतियों से कसूती और जंजीर से उठा रखा था। पारंपरिक डिजाइन में भी नवीनता सभी को बहुत भाई। इला के पाँव अब रुकते नहीं हैं। आँखों में चमक, होठों पर मुस्कान और अनूठा विश्वास लिए वह सुनहरी रुपहली बूटियाँ उकरते थकती नहीं थी। तो क्या हुआ, धीरे धीरे उसको सब कढ़ाई का उसे मालूम हो गया। वो अपने पैरों से अंगूठे के बीच सुई थमा कर वो सुंदर सुंदर कढ़ाई करने लगी। तो उसके पाँव अब रुकते नहीं थे, मतलब वो फिर आगे आगे डिजाइन, फिर वो जो कढ़ाई है वो सीखती, फिर उसको उभारती, फिर उसको जो है प्रदर्शनी में लगती। तो उसकी आँखों में चमक आ रही थी, फ़ोटो पर मुस्कान आ रहा था और अनूठा विश्वास, उसके अंदर जो विश्वास था वो फिर ज़्यादा बढ़ रहा था और सुनहरे रुपैली बूटियाँ उकरते थकती नहीं थी। फिर वो जितना विश्वास उसके अंदर आ रहा था वो उतनी ही बूटियाँ और कढ़ाई करते थकती नहीं थी। तो बच्चों, ये हो गया हमारा चैप्टर फाइव का जो जहाँ चाह वाला। हम नेक्स्ट वीडियो में उसका क्वेश्चन आंसर करेंगे।